Hello students, welcome back to COS logs. So eighth की maths में हम लोगों ने न्यू चैप्टर स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोगों ने स्क्वायर्स को निकालना सीख लिया था और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सो, आपको चैप्टर उसी वीडियो से देखना स्टार्ट करना है। एंड आज हम इसी चैप्टर को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। आज का टॉपिक है square roots. So today I tell you कि हम किसी भी नंबर का square root prime factorization method से कैसे निकालते हैं। Now let us consider a number, for example 144. So first of all we need to find its prime factors. Start from 2. Now this number is no more divisible by 2, so from 3. Now we write it prime factors in this form. Then further what we'll do, we'll make pairs of two same numbers. So we have two pairs of 2 and a single pair of 3. Then we'll write them once, 2 2 3. So what we'll get? 12. So this particular number is square root of the number. So we can write square root of 144 is equals to 12. Last video में हमने परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स को डिस्कस किया था। सो, वो नंबर्स जिनका square root एक होल नंबर रहता है उसको हम लोग परफेक्ट स्क्वायर नंबर बोलते हैं। सो लेट से आपने कोई एक ऐसा नंबर लिया है जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो उस केस में यहाँ पे कुछ और नंबर्स लेफ्ट आउट रह जाएँगे। मतलब आपके पेयरिंग करने के बाद कुछ नंबर सिंगल फॉर्म में लेफ्ट आउट रह जाएगा, जो कि उस नंबर को परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनाता है, या उससे आप आइडेंटिफाई करेंगे कि वो नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। इसको हम एक सिंपल एग्जांपल से समझ लेते हैं। लेट से हमने यहाँ पे एक नंबर लिया हुआ है 18। सो, अब 18 का हम लोग प्राइम फैक्टर बनाना स्टार्ट करते हैं। टू नाइन ज़ा, अब नाइन टू से नहीं जा रहा है तो थ्री से स्टार्ट कर देते हैं। So we got these three numbers. Now अब हम 18 के प्राइम फैक्टर्स यहाँ पे लिखेंगे और पेयरिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो टू का तो पेयर करने के लिए नंबर है नहीं, बट थ्री का एक पेयर बन गया।
सो थ्री को आप एक बार लिख लोगे, बट टू का पेयर बना नहीं है। सो, यहाँ से हम कह सकते हैं कि 18 जो है वो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, और हमें मालूम भी है कि हम कोई भी एक ऐसा नंबर नहीं निकाल सकते हैं जिसको खुद से मल्टीप्लाई करें तो 18 आ जाए। अब इसमें हमें एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि हम 18 को किस नंबर से मल्टीप्लाई करें, स्मॉलेस्ट किस नंबर से मल्टीप्लाई करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाए। सो, यहाँ पे क्या चीज़ की कमी है, टू की। सो, अगर यहाँ पे हम एक एक्स्ट्रा टू इंट्रोड्यूस कर देते हैं तो टू का भी पेयर बन जाएगा और फिर टू भी नीचे आ जाएगा। सो, उससे आंसर क्या आएगा, सिक्स। मतलब वो कौन सा नंबर होगा नियरेस्ट वाला जो परफेक्ट स्क्वायर है, थर्टी सिक्स, और उसका रूट क्या आएगा, सिक्स। सो यहाँ पे हमने दो चीज सीख ली। किसी भी नंबर को अगर आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं, तो अगर आप उसका प्राइम फैक्टर करते हैं और कोई नंबर लेफ्ट आउट रह जाता है तो मतलब उस केस में वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। और अगर अब हमें उसे बनाना है परफेक्ट स्क्वायर, किस छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करें, तो हम उसमें वही वाले नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं जिनकी पेयरिंग नहीं हो पा रही है। सो, यहाँ पे आपने टू से मल्टीप्लाई किया है, मतलब एटीन टू से मल्टीप्लाई होके क्या बन गया, थर्टी सिक्स, और अब वो नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। सो आई होप आपको ये मेथड समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग और भी मेथड्स डिस्कस करेंगे square roots के, और डेसिमल्स वाले नंबर का कैसे निकालते हैं वो भी सीखेंगे, एस्टिमेशन भी सीखेंगे। तो इसलिए जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें। कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।